कराएंगे बड़ी जानकारी। UP में 1 बजे तक 39.68% मतदान हुआ है। तो वहीं आपको बता दें कि शाहजहांपुर में 36.38%, सीतापुर की अगर बात करें तो 42.43% रहा है। हरदोई में ये आंकड़ा 39.72% रहा है। तो ये कानपुर में 33.79%, अकबरपुर की अगर बात की जाए तो अकबरपुर में 38.2% रहा है। बहराइच का ये आंकड़ा 40.61% रहा है। कन्नौज की बात करें तो कन्नौज सीट पर 43.14% मतदान का ये आंकड़ा आपको हम दिखा रहे हैं किस तरह से मतदान चल रहा है। चौथे चरण का मतदान जारी है और इसी बीच ये आंकड़ा भी हम आपको बता रहे हैं कि ये आंकड़ा कहां से कितने प्रतिशत वोटिंग अभी भी चल रहा है। इटावा में 37.68% रहा है। उन्नाव की बात करें तो 38.69% रहा है। तो ये बड़ी जानकारी इलेक्शन ब्रेकिंग में आपको बता रहे हैं। आज चौथे चरण का मतदान जारी है और ये लंबी लंबी कतारें भी आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ पर लोग अपने मत का प्रयोग करने के लिए पहुंच रहे हैं। चौथे चरण में UP के 13 सीटों पर मतदान जारी है। एक और जहां कई जगह ईवीएम खराब होने की सूचना सामने आई है, तो वहीं कन्नौज में मतदान को लेकर सपा और BJP कार्यकर्ता आपस में भिड़ते दिखाई दिए। क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट के जरिए देखिए।
कन्नौज में पोलिंग के दौरान रामनगर जो ये चौराहा है, यहाँ पर एक पोलिंग बूथ है, शीला देवी इंटर कॉलेज। यहाँ पर अभी कुछ देर पहले ही एक वोट कास्टिंग को लेकर Samajwadi Party और भाजपा के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। बताया जा रहा है कि एक महिला यहाँ पर वोट कास्ट करने आई थी जिसका एड्रेस हरदोई का था, लेकिन वो पहले यहीं पर रहती थी और उसका वोटर लिस्ट में नाम भी था, लेकिन इसी बीच उसकी शादी होने के बाद उसका जो एड्रेस था वो चेंज नहीं हो पाया था। इसको लेकर वो महिला और उसके जो समर्थक थे उनके बीच क्लैशिंग हुई यहाँ पर, लेकिन पुलिस को जब सूचना मिली पुलिस मौके पर पहुंची, लोगों को शांत कराया गया, जो भी कार्यकर्ता थे उनको यहाँ से हटाया पुलिस ने। फिलहाल पुलिस ने चौकसी बढ़ाई है। पुलिस फोर्स यहाँ पर आप देख रहे होंगे बड़ी तादाद में आ गई। कप्तान और एसएसपी भी यहाँ पर पहुंचे थे और यहाँ पर मौके के नजाकत को देखते हुए लोगों को समझा बुझाकर यहाँ से हटाया गया है। लेकिन बताया जा रहा है कि कन्नौज के ज्यादातर इलाकों में शांतिपूर्ण मतदान है। इस बीच छुटपुट जो सूचनाएं हैं वहां पर पुलिस की एक्टिविटी भी नजर आती है, क्योंकि अभी हमने बताया आपको कि 3 ऐसी जगहें थी जहां पर पुलिस ने सूचना मिलने के तुरंत 5 से 7 मिनट के अंदर पहुंच के स्थिति को संभाल लिया। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जिस तरह से अखिलेश यादव ने पहले आरोप लगाए थे कि यहाँ पर जो चुनाव है उसको साजिशन यहाँ पर आशंका उन्होंने जताते हुए वीडियो भी कल पोस्ट किया था। लेकिन जिस तरह की पुलिस की मुस्तैदी है, आप देखेंगे तस्वीरों में पीछे एक भारी भरकम पुलिस का अमला यहाँ पर पहुंचा था और चंद मिनटों की बात है कि जैसे ही सूचना मिली, यहाँ के जो तैनात अफसर थे उन्होंने अपने बड़े अफसरों को बताया, 5 से 7 मिनट में यहाँ पर पुलिस के जो अफसर हैं वो यहाँ पर पहुंच गए थे। अब ये पोलिंग बूथ है और सुशीला देवी इंटर कॉलेज, इसी पोलिंग बूथ पर ये घटना हुई थी। बड़ी तादाद में आपको कार्यकर्ता नजर आ रहे होंगे उधर, और ये सब कार्यकर्ता इसी सूचना के बाद पहुंचे थे। समाजवादी पार्टी और जो भाजपा के जो कार्यकर्ता हैं उनके बीच बहसबाजी भी हुई, झड़प भी हुई, लेकिन पुलिस ने फिलहाल मौके को रहते हुए इस स्थिति को संभाल लिया। कैमरा पर्सन रियाज के साथ तौकीर किदवई, जनता टीवी, लखनऊ।